Hello everyone, welcome to Commerce Studies. आज हम इस वीडियो में ये डिस्कस करेंगे कि जो हमारा कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क है FASB और I S, IASB का, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। गाइज, आप मुझे पता है कि आपका I F R S exam है अभी, तो उसके अकॉर्डिंग हमने बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो पहले ही अपलोड कर दिए थे। और जो ये क्वेश्चन है कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क, मैंने आपको कहा था कि ये वाला क्वेश्चन भी मैं आपको बता दूंगी कि इसे किस तरीके से अटैम्प्ट करना है, क्योंकि कई बार हमें अटैम्प्टेशन ही नहीं पता होता, लेकिन हम कर, वैसे हमें पता होता है कि क्या चीज़ें हैं, लेकिन अटैम्प्ट करने के बारे में ही हमें पता नहीं होता। तो उसके बारे में मैं आपको बता रही हूँ। ये मैंने बहुत शॉर्ट वीडियो हम इसको रखेंगे, मैं इसमें जस्ट आपको गाइड करूँगी कि इसमें आपने क्या-क्या चीज़ों को इंक्लूड करना है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले conceptual framework of FASB और IASB, तो तीनों टर्म का आपको मीनिंग क्लियर होना चाहिए। फर्स्ट टर्म है conceptual framework, second is FASB and third is IASB। तो कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क का मतलब सबसे पहले क्या होता है, हम इसको डिस्कस करते हैं। देखो, तीन तरह की चीज़ें होती हैं, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, अ, कि सबसे पहले है FASB क्या है। FASB का मतलब है, FASB stands for Financial Accounting Standard Board। तो एक प्राइवेट स्टैंडर्ड सेटिंग बॉडी है ये, जिसका पर्पस होता है कि जो गैप में, गैप के, जो गैप प्रिंसिपल्स हैं हमारे, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल, तो उनको इम्प्रूव करना इसका काम है, ठीक है। तो इसी तरह से IASB भी है, इसको, इसके बारे में तो आपने काफ़ी बार पढ़ा होगा कि IASB क्या है, इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड है, जो 1973 में बना था और उसके बाद में, उसके बाद में इसने क्या किया, 2001 में IFRS इसने दिए, ठीक है। इतना कंटेंट आपको पहले ही पता है, ये सारा आप डिफाइन करोगे तो इन दोनों टर्म का मीनिंग आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट is conceptual framework. देखो, तीन तरह की चीज़ें होती हैं, एक होता है रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, एक होता है कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क, एक होता है अदर प्रिंसिपल्स। अदर प्रिंसिपल मैं सबसे पहले बताऊंगी। अदर प्रिंसिपल होते हैं जो अकाउंटिंग प्रिंसिपल, जैसे आप अकाउंट्स में नहीं यूज़ करते accrual concept, business going, going concept, तो वो कंसेप्ट्स और कन्वेंशन इसमें आ जाते हैं, ठीक है। और IASB जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, इसमें आई-, जिस-, जो इन्होंने IFRS दिए थे तो वो आ जाते हैं, जो रेगुलेट करते हैं सारी चीज़ों को। उसके अलावा कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क जो हमारा टॉपिक है, कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क का मतलब होता है वो वाला फ्रेमवर्क जो हमें ये बताता है कि जब आपने अपनी रिपोर्टिंग करनी है, जब आप अपने अकाउंट्स बना रहे हो, प्रिपेयर कर रहे हो अपने अकाउंट्स को, तो उनमें क्या-क्या चीज़ों को इंक्लूड करना है, कैसे करना है, और अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कैसे अच्छा बना के आपने उसको, उस चीज़ को प्रेजेंट करना है। तो जो, जो कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क है हमें ये बताता है this framework is for preparation of accounts, right. तो इसमें हमने यही सारी चीज़ें लिखनी है कि जब इन्होंने फ्रेमवर्क दिया FASB और IASB ने, तो उसमें उन्होंने क्या-क्या चीज़ों को ध्यान रखने के लिए कहा। तो इसमें हमें ये पॉइंट्स की फॉर्म में आप लिख सकते हो और हेडिंग बना के, ये हेडिंग बना के क्वेश्चन कर सकते हो। जैसे सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिखा है एलिमेंट। सबसे पहले आप क्या डिफाइन करोगे, इन्होंने कहा कि ये सारे एलिमेंट आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में होने चाहिए। फाइनेंशियल स्टेटमेंट जब भी आप टर्म सुनते हो, final account, final account means profit and loss account and balance sheet. अब आप सोचो कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट में कौन से एलिमेंट होते हैं। आप कहोगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में इनकम होती है, और एक्सपेंडिचर होते हैं। तो ऐसे ही मैंने यहाँ पे लिखा है इनकम और एक्सपेंसेस। और इस तरह से बैलेंस शीट में क्या क्या देखने को मिलता है हमें, एसेट्स, लाइबिलिटी और इक्विटी। तो इन चा, चारों पांच जो one two three four five जो हमारे टर्म्स हैं, इन फाइव टर्म्स को आपने डिफाइन कर देना है कि ये एलिमेंट्स जो ये फ्रेमवर्क दिया उन्होंने कहा कि इन एलिमेंट को आपने शो करना है। एसेट क्या होती है, जिससे हमें फ्यूचर में बेनिफिट जनरेट होगा, तो वो हमारे लिए एसेट है, तो हम उसको शो कर देंगे। ऐसी लाइबिलिटी जो हमने पे करनी है, जो हमारे लिए एक लाइबिलिटी क्रिएट कर रही है, जो हमें ऐसी कोई भी चीज़, तो उसको हमने नोट कर लेना है। ऐसी इक्विटी, इनकम, उनकी सभी की डेफिनेशन आप लिख दोगे कि अगर ये सारी चीज़ें हैं तभी हमने इसको रिकॉग्नाइज करना है, सॉरी एलिमेंट्स जो हम ऐड करते हैं। Next is objective. Objective means जो इसका I F F A S B और IASB के फ्रेमवर्क के ऑब्जेक्टिव आपको बुक में आराम से मिल जाएंगे। आप में इसमें से पॉइंट्स बना के ऐड कर देना कि क्या क्या ऑब्जेक्टिव है। देखो वैसे तो समझ ही आ रहा है कि हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बिल्कुल सही बने, ये ऑब्जेक्टिव होता है, और आ, मतलब एफिशिएंसी आए हमारे अकाउंट्स में, आ, जब हम किसी को रिपोर्टिंग करते हैं तो उसे कंपैरिजन करना ईजी हो और वो उसे सारे टर्म्स की क्लैरिटी हो भी कौन कौन सी चीज़ है, तो इस तरह की इसके ऑब्जेक्टिव बन जाएंगे। ठीक है, तो पहले आप एलिमेंट्स बताओगे, ऑब्जेक्टिव बताओगे, या पहले ऑब्जेक्टिव बताओगे फिर एलिमेंट बताओगे, किसी भी तरीके से आप लिख सकते हो। नेक्स्ट is recognition. अब आपने एसेट, लाइबिलिटी, इक्विटी, इनकम इनको लिखना है, ठीक है, तो उनकी वैल्यू कितनी डालोगे, कैसे रिकॉग्नाइज करोगे कि एसेट है, लाइबिलिटी है, तो उसके लिए उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई भी चीज़ जो जिससे हमें फ्यूचर में बेनिफिट होने वाला है तो हमें एसेट लिख लेंगे, एसेट में उसे लिख लिख लेते हैं। ऐसे ही इनकम है, जैसे जिससे हमें कोई चीज़ बेनिफिट आ रहा है तो उसे हम इनकम में शो कर देंगे। ऐसे एक्सपेंसेस है, जैसे आपके पास में कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन आता है तो आप उसको रिकॉग्नाइज कर लेते हो ना कि ये चीज़ क्या है। जैसे मेरे साथ मैंने आपके सामने लिख दिया कमीशन रिसीव्ड, ठीक है, कमीशन रिसीव्ड, तो ये क्या है, रिसीव्ड मीन्स इनकम, तो आप इसमें कहाँ पे डालोगे, इनकम में डालोगे। ऐसी कमीशन पेड बोल दूँ तो आप कहाँ पे लिखोगे, एक्सपेंसेस में लिखोगे। तो कहते हैं कैसे रिकॉग्नाइज करोगे, इनकी डेफिनेशन पढ़ के हम रिकॉग्नाइज कर लेंगे। तो आपको यहाँ पे बता दोगे कि इनकी डेफिनेशन क्या है, इसके बेसिस पे हम चीज़ों को रिकॉग्नाइज कर लेते हैं। ये कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क में ये डिफाइन करना पड़ेगा। नेक्स्ट है मेजरमेंट। अब आपने एसेट लाइबिलिटी लिख तो ली अपने अकाउंट्स में, ठीक है, तो उसके बाद में उसको उसकी वैल्यू कितनी लिखोगे, कॉस्ट के बेसिस पे, मार्केट वैल्यू, रियलाइजेबल वैल्यू, तो कौन सी वैल्यू लिखोगे, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, इनको भी आपको डिफाइन करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये ये क्या हो गया, मेजरमेंट। सबसे पहले हमने मीनिंग किया, फिर तीन तरह के फ्रेमवर्क होते हैं, फिर ऑब्जेक्टिव लिख देंगे, फिर एलिमेंट्स लिख, लिखेंगे, recognition and measurement. Next is purpose and status of framework. Purpose क्या है, स्टेटस क्या है फ्रेमवर्क का, क्या क्यों दिया इन्होंने, क्या पर्पस था, कहाँ का अप्लाई हो रहा है, वो आप सारा यहाँ पे लिख सकते हो। उसके बाद में आप लिखोगे कंसेप्चुअल स्टेटमेंट। देखो आपकी बुक में आपको कहीं पे भी मिल जाएंगी, आप नेट से भी सर्च कर सकते हो। आपने यहाँ पे लिखना है कंसेप्चुअल स्टेटमेंट। यहाँ पे ना बहुत सारी स्टेटमेंट होंगी, concept statement number one two three four ऐसे करके फ्रेमवर्क में ना कुछ स्टेट्स स्टेटमेंट्स होती हैं। अगर आपको डिटेल में याद होता है तो डिटेल में कर लेना, अदरवाइज उनके नेम्स एटलीस्ट आपको पता होने चाहिए। कंसेप्ट स्टेटमेंट नंबर वन कौन सी थी, टू कौन सी थी, तो आप वो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट है IASB के बारे में। आप आई IASB और I F R S sorry F A S B दोनों है ना, तो IASB ने क्या दिए थे, I F R S जो रूल्स दिए थे उनके सारे सभी रूल्स के आप नाम दे सकते हो कि IASB ने ये वाले सारे रूल्स दिए थे, I F R S one two three four जितने भी हैं वो विद नेम, ठीक है। जैसे I F R S two किससे रिलेटेड है, शेयर बेस्ड पेमेंट से, तो इस तरह से जितने भी हैं वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। उसके बाद में आप बताओगे क्वालिटेटिव करैक्टरिस्टिक्स। जब उन्होंने फ्रेमवर्क दिया तो उन्होंने कुछ क्वालिटेटिव करैक्टरिस्टिक्स बताए। ये तो आपने पहले चैप्टर में भी पढ़ लिया होगा कि एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसी होनी चाहिए, रिलायबल होनी चाहिए, ठीक है, एक्यूरेट होनी चाहिए, कंक्रीट होनी चाहिए, जो भी इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे आप पॉइंट ऐड करोगे, क्योंकि हम एक फ्रेमवर्क बता रहे हैं कि आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसी होनी चाहिए, तो वो भी ऐड कर सकते हो यहाँ पे आप। अगर नेक्स्ट है डायग्राम बना सकते हो आप, मैंने यहाँ पे लिखा है डायग्राम, ये मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए लिखा है ऐसे कि आप ये ये चीज़ें ऐड कर सकते हो। डायग्राम बना सकते हो, ए FASB और IASB की कोई भी डायग्राम है इससे रिलेटेड तो आप वो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट इज अदर इशूज़। इसके अलावा अगर आपको कोई और पॉइंट वहाँ पे लगता है कि ये भी एडिशन होनी चाहिए इसके फ्रेमवर्क में, तो वो आप अपने तरीके से वहाँ पे ऐड कर लेना। तो मेरा इस क्वेश्चन को कराने का पर्पस था कि आपको एटलीस्ट समझ आ जाए कि इस क्वेश्चन में हमने क्या क्या लिखना है। देखो ये सारी चीज़ें आप पहले ही पढ़ चुके हो, क्वालिटेटिव करैक्टरिस्टिक्स ये ये सारा आप कर चुके हो, लेकिन उसको इस क्वेश्चन में किस तरीके से लिखना है वो आपको मैंने यहाँ पे बताया, ठीक है। तो आपको तीनों फ्रेमवर्क के बारे में पता होना चाहिए। और ये इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगी मैं, वो हम करेंगे। एक क्वेश्चन है वो मुझे बहुत सारी क्वेरी मिली है कि इश्यूज़ इन कॉर्पोरेट फाइनेंस कौन कौन सी इश्यूज़ हैं, तो वो क्वेश्चन मैं इसके बाद में करवाने वाली हूँ। तो I think आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और चैनल के नीचे कमेंट करके कुछ अगर होल और भी अगर आपको कोई हेल्प चाहिए तो वो बता सकते हो। Thank you everyone.